हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ share करूंगी restaurant style veg Manchurian की रेसिपी। आप इसे गोभी मंचूरियन भी बोल सकते हैं। बहुत ही कम सब्जियों के साथ हम इसको बना करके तैयार करेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, बच्चे हों या बड़े हों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और आप इस मंचूरियन को नूडल्स के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर लेनी है फूल गोभी। मैंने यहाँ पर लिया है लहसुन और तीन से चार हमें यहाँ पर लेनी है हरी मिर्ची और एक हमने यहाँ पर लिया है शिमला मिर्च, दो हमें लेनी है प्याज। तो यहाँ पर हम ज़्यादा सब्जियाँ नहीं डाल रहे हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ पर गाजर भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर सारी सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको कद्दूकस कर लेना है। तो फूल गोभी के सारे पीसेस को हमें अलग कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर सारे फूल गोभी को अलग कर लिया है इस तरह से मोटे मोटे पीसेस में। अब हमें यहाँ पर लेना है कद्दूकस। तो यहाँ पर हमें जो है बारीक वाले हिस्से से कद्दूकस कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर वज़न के हिसाब से वन के जी गोभी ली है। आपको जितनी बनानी हो आप उसी हिसाब से यहाँ पर गोभी ले सकते हैं। तो सारी गोभी को हमें अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। तो फूल गोभी को कद्दूकस करने के बाद अब हमें यहाँ पर लेनी है प्याज। प्याज को भी हमें यहाँ पर बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर कद्दूकस भी कर सकते हैं। दो से तीन हमें यहाँ पर ले लेनी है हरी मिर्ची और प्याज के साथ ही हम यहाँ पर हरी मिर्ची को बारीक चॉप कर लेंगे। तो इस तरह से चॉपर में डाल करके भी आप इसको बारीक पीस करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर प्याज को भी हमने बिल्कुल बारीक पीस लिया है और गोभी को भी कद्दूकस कर लिया है। अब हमें प्याज को गोभी के अंदर डाल देना है, सारी प्याज को। प्याज को डालने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड करना है नमक। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ी चम्मच नमक लिया है और नमक डाल करके अच्छे से हमें इसको मिक्स कर देना है। तो इस तरह से मिक्स करने के बाद अब हमें इसको रेस्ट के लिए छोड़ देना है दस मिनट के लिए। जो भी सब्ज़ी के अंदर एक्स्ट्रा पानी होगा वो रिलीज़ हो जाएगा। तो इसको हमें ढक करके रख देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो चुकी है और जो गोभी में एक्स्ट्रा पानी था वो अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। तो अब हमें यहाँ पर इसको अच्छे से निचोड़ लेना है। जो भी इसके अंदर पानी होगा वो अच्छे से सारा हमें निकाल लेना है इस तरह से। और जो पानी बचेगा उसमें आप आटा लगा सकते हैं, उसको आप वेस्ट ना करें, उसमें जो भी आप रोटी के लिए आटा लगाएंगे उससे लगा सकते हैं। तो इस तरह से हमें सारी गोभी को निचोड़ करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर सारी गोभी को हमने अच्छे से निचोड़ करके तैयार कर लिया है। तो अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है लहसुन। तो चार से पाँच हमें बारीक लहसुन को काट करके डाल देना है।
और जो हमने यहाँ पर शिमला मिर्च ली थी, उसकी मैंने आधी यहाँ पर डाली है और आधी हम बाद में यूज़ करेंगे। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देने हैं मसाले। मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है। तो ज़्यादा मसाले अभी हमें यहाँ पर नहीं डालने हैं और नमक हमने यहाँ पर नहीं डाला है क्योंकि हमने उस टाइम डाल दिया था तो ज़्यादा नमक हो जाएगा, इसलिए हमें यहाँ पर नमक नहीं डालना है। अब हमें यहाँ पर ऐड करना है तीन से चार चम्मच के करीब मैदा और चार चम्मच ही मैंने यहाँ पर लिया है कॉर्नफ्लोर, यानी कि अरारोट। अगर आपको कम लगे बाद में तो आप यहाँ पर थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें बिना पानी डाले इस तरह से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका हमें एक डो लगा करके तैयार कर लेना है। तो पानी हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं डालना है, अच्छे से इसी तरह से बाइंड हो जाएगा। अगर आपको लगे कि यहाँ पर बाइंड नहीं हो रहा है या ज़्यादा पानी आपको लगे तो आप यहाँ पर थोड़ा सा मैदा और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और ऐड कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने यहाँ पर इसका एक डो लगा करके तैयार कर लिया है। अब हमें हाथों पर लगाना है हल्का सा ऑयल और इस तरह से हमें इसकी बॉल्स बना करके तैयार कर लेनी है। तो साइज़ आप यहाँ पर अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो इस तरह से हमें छोटी छोटी बॉल्स बना करके तैयार कर लेनी है। बहुत ही टेस्टी हमारी मंचूरियन की सब्ज़ी बन करके तैयार होती है। अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पर मैंने सभी बॉल्स को बना करके तैयार कर लिया है। एक फूल गोभी से इतनी सारी हमारी बॉल्स बन करके तैयार हो चुकी है। तो अब हमें यहाँ पर इनको फ्राई करना है। तो इसके लिए गैस पर हमें तेल को गर्म कर लेना है। तो यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है, ज़्यादा हाई नहीं रखनी है। शुरू में हमें यहाँ पर मीडियम पर पकाना है। जैसे ही हल्के से पकने शुरू हो जाएँगे उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को हाई कर देना है। सारी बॉल्स को डालने के बाद इस तरह से हमें इसको हल्के हल्के हाथों से इस तरह से चलाते जाना है। तो दोनों तरफ से अलटते पलटते हमें इनको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। तो जब तक इसके अंदर ब्राउन कलर नहीं आ जाता तब तक हमें यहाँ पर इनको फ्राई कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी बॉल्स बिल्कुल अच्छे से सिक करके तैयार हो चुकी है और बहुत ही प्यारा कलर आया है। तो इतना ही हमें यहाँ पर इनको फ्राई करना है। तो सारी बॉल्स को हमें एक बर्तन में निकाल करके रख लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल क्रिस्पी करारी हमारी बॉल्स बन करके तैयार हुई है। तो अब हमें गैस पर चढ़ा देना है एक कढ़ाई को। अब हमें यहाँ पर डालना है कुकिंग ऑयल। तो ज़्यादा ऑयल हमें यहाँ पर नहीं डालना है, इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जब भी आप मंचूरियन बनाएं तो उसमें आपको ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है। एक से दो चम्मच के करीब ही हमें यहाँ पर ऑयल डालना है। इतना ही डालना है जितने में हमारी प्याज लहसुन अच्छे से भून करके तैयार हो जाए। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही हरी मिर्ची, लहसुन, प्याज और शिमला मिर्ची को बारीक चॉप कर लिया है। अब जैसे ही हल्का सा तेल गर्म हो जाएगा तो हमें यहाँ पर सबसे पहले डाल देना है बारीक कटा हुआ लहसुन। तो आपको लहसुन यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा डालना है, इसका जो टेस्ट होता है सब्ज़ी के अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आपको यहाँ पर लहसुन ज़्यादा क्वांटिटी में डालना है।
और इसको लगातार हमें चलाते जाना है। गैस की फ्लेम आपको यहाँ पर हाई रखनी है। हाई फ्लेम पर हमें यहाँ पर इसको अच्छे से भून लेना है। तो ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ इतना भूनना है जो इसका कच्चापन है हल्का सा वो दूर हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, बस इतना ही हमें इसको भूनना है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देनी है बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और बारीक कटी हुई प्याज भी हम साथ साथ डाल देंगे। आप यहाँ पर मिर्ची अपने टेस्ट के अनुसार रख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर कम खाना पसंद करते हैं तो कम डाल सकते हैं और अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं। तो बस प्याज को भी हमें दो मिनट के लिए भून लेना है। तो प्याज हमारी भून करके तैयार हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देनी है बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची। तो यहाँ पर शिमला मिर्ची को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर लंबे लंबे पीसेस में भी इसको कट कर सकते हैं। अपनी पसंद से आप यहाँ पर कटिंग कर सकते हैं। तो ज़्यादा हमें यहाँ पर सब्जियों को नहीं पकाना है, हल्का सा ही रोस्ट करना है। अब हमें एक चम्मच नमक ऐड कर देना है और एक चम्मच हमने यहाँ पर डाली है लाल मिर्ची पाउडर। ज़्यादा मसाले यहाँ पर हम नहीं डालेंगे क्योंकि लास्ट में हमें यहाँ पर ऐड करना है मंचूरियन मसाला। अब हमें यहाँ पर ऐड करना है सिरका, यानी कि वाइट विनेगर हम यहाँ पर डालेंगे तीन चम्मच। अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है सोया सॉस। तो मैंने यहाँ पर तीन चम्मच के करीब सोया सॉस डाली है और सोया सॉस डालने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड करनी है दो चम्मच ग्रीन चिली सॉस हम यहाँ पर ऐड करेंगे और दो चम्मच ही हमें यहाँ पर ऐड करनी है टोमेटो केचप और दो चम्मच हम यहाँ पर ऐड करेंगे रेड चिली सॉस। तो टोमेटो केचप डालते टाइम मेरा कैमरा बंद हो गया है, तो आप यहाँ पर दो चम्मच ज़रूर डालें। सभी को डालने के बाद अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर बिल्कुल लो कर देनी है और अब हमें यहाँ पर लेनी है एक कटोरी। तो हमें यहाँ पर लेना है अरारोट यानी कि कॉर्नफ्लोर। तो तीन चम्मच के करीब हमें यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लेना है और इसको हमें पानी डाल करके इसका एक घोल बना करके तैयार कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक कप के करीब पानी डाला है और पानी डाल करके अच्छे से हमें इसको इस तरह से मिक्स कर लेना है और इसका एक घोल बन करके तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल पतला सा हमें यहाँ पर घोल बना करके तैयार कर लेना है। तो अब हमें यहाँ पर कॉर्नफ्लोर का जो हमने घोल बना करके रखा था उसको डाल देना है और डालने के बाद हमें यहाँ पर तुरंत ही पानी भी डाल देना है। तो जितनी आपको यहाँ पर ग्रेवी बना करके तैयार करनी है उतना ही आपको यहाँ पर पानी डाल देना है। अगर आप यहाँ पर चावल के साथ अगर इसको सर्व कर रही हैं या फिर रोटी के साथ, तो आप यहाँ पर ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा रखें।
तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से यहाँ पर रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो गिलास पानी डाला है और इस तरह से हमें इसको लगातार चलाते जाना है। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर हाई कर देनी है और अब हमें यहाँ पर ऐड करना है मंचूरियन मसाला। तो मैंने यहाँ पर सारा मसाला डाल दिया है और मसाला डालने के बाद इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। इस तरह से हमें सारे मसाले को मिक्स कर देना है, अच्छे से चला देना है। जैसे ही एक उबाल आएगा तभी हमें यहाँ पर सारी बॉल्स को डाल देना है और सारी बॉल्स को डालने के बाद अब हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको ढक कर के रख देना है दो से तीन मिनट के लिए। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल restaurant style Manchurian हमारा घर पर ही बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आप इस मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे तो आप होटल रेस्टोरेंट्स का खाना भूल जाएंगे और इसी तरह से आप घर पर बना करके खाएंगे। और बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाता है और इसका जो टेस्ट आता है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा share करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें और मेरे पेज को फॉलो करें और चैनल को subscribe ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।